Hello and welcome in today's video lecture series on dual nature of radiation and matter जिसा कि आप सभी जानते हैं कि ये एक pre-requisite class है pre-requisite class की हमने दो video lecture series रखी हैं उसमें से ये video उसका पहला part है तो इस video में हम थोड़ा time देंगे ये समझने के लिए कि pre-requisite class क्या होती है और ऐसी class की क्या essence है तो आते हैं हम सबसे पहले हमारे पहले question पर कि what is a pre-requisite class तो pre-requisite मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो exist करना जरूरी होती है ताकि उसके बाद कोई और नई चीज exist कर सके तो हमारी class में pre-requisite का मतलब है वो ideas, concepts या फिर topics जो आपके दिमाग में पहले से होने चाहिए नई चीज समझ सके तो dual nature of radiation and matter को पढ़ने के लिए हमें दो ideas की जरूबत पढ़ेगी जो हमें पहले से मालूम होने चाहिए वो है radiation और matter तो इन ही radiation और matter का जो basic idea है हम दो parts में पढ़ेंगे पहला part हमने रखा है classical view मतलब की पुराना view और एक modern view जो की है नए आदियू तो classical part का जो video lecture है वो अलग रखा गया है और modern part का जो video lecture है वो अलग रखा गया है classical part के video lecture के बाद हम एक quiz रखते हैं और modern video lecture के बाद भी हमने एक quiz को रखा है इन quiz का केवल ये मतलब है कि आपकी understanding level in topics को लेकर कितनी है अब understanding समय के साथ बनती है और repetitive study के साथ बनती है तो एक दिन में तो depth आना possible नहीं है लेकिन हम इन video lecture series और इसके बाद के quiz से ये ensure करते हैं कि आपके अंदर कोई misconcept formation ना हो अब आते हैं हम हमारे दूसरे question पे कि what is the essence of prerequisite class तो prerequisite class क्यों हो जरूरी है तो आप जानते हैं science कोई नया subject नहीं है आपके लिए ये start हो गया साथ 6th class से और इसमें छोटे छोटे topic करके 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th तक आपको धीरे धीरे upgrade किया जाता है तो अब ऐसी पढ़ाई में एक नुकसान ये होता है कि ये 6th से लेके 11th तर आपने कोई topic skip किया और फिर आप उसको skip करके 12th में कोई नया topic पढ़ने की कोशिश करें तो जाहिर सी बात है या तो आपको समझ में नहीं आये और ये आपको समझ में आयेगा तो बहुत कम समझ में आये और कोविड में जब आपका जो 11th का कोई हिस्सा था जो काफी हद तक प्रभावित हुआ है उसके बाद AC classes का महत्व और बढ़ गया है इसलिए हम किसी भी chapter को start करने से पहले कुछ classes या कुछ lectures pre-recusite topics पर जरूर खर्च करेंगे तो आज का जो हमारा पहला pre-recusite topic है वो है classical view on radiation and matter तो आप अभी इस समय board पर देख रहे होंगे कि मैंने हम मेरा पूरा lecture flow board पर draw कर रखा है ठीक है इससे ये फाइदा होगा कि लिखने में जो time लगता है वो आपका time waste नहीं होगा लेकिन इसका एक नुकसान भी है नुकसान ये है कि इसमें destruction होता है तो इसको हम camera की zoom की मदद से और आपके concentration की मदद से minimize करेंगे आप के बर उनी चीज़ों पर ध्यान दीजेगा और camera से भी हम के बर उनी चीज़ों पर zoom करेंगे जिनको हमको discuss करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं classical view on dual nature of radiation and matter तो classical view क्या है classical view क्या काफी पुराना view है old view ऐसा नहीं classical view का मतलब बस यह है कि it came earlier यह सबसे पहले आया it came earlier और it is still varied इसका मतलब यह नहीं कि कोई चीज़ पुरानी है तो वो outdated हो गई है और वो अब हमारे किसी काम की नहीं है इसलिए फिर हमने modern view लेकिया है ऐसा नहीं है classical view भी अभी भी उतना ही important है और उतना ही valid है modern view अगर existence से हट जाए तो भी classical view के कारण हम बहुत सारी चीज़ों को बड़ी असानी से पढ़ सकते हैं और वो बहुत सारी चीज़ें कहलाती है macroscopic objects macroscopic objects वो होते हैं जिनको हम naked eyes से बिना किसी optical resolution वाली devices के naked eyes से बड़ी असानी से देख सकते हैं जबकि इसका opposite होता है macroscopic objects जिनको आप किसी microscope या इसी प्रकाहती किसी optical device की सहयता से देख पाते हो naked eyes से नहीं देख पाते हो तो generally हम जिन चीज़ों से interact करते हैं day to day life में वो macroscopic objects थे तो macroscopic objects के लिए classical view 100% valid है ठीक है तो आप ये मत सूचिएगा कि classical view outdated concept है ठीक है ये बहुत जादा पुराना है एसा भी मत सूचिएगा अब आते हैं हम modern view पर तो modern view में क्या है modern का मतलब ये नहीं कि ये अभी हाली में कुछ सालों पहले आया है ये भी पुराना है बस ये classical view के बाद आया है it came later और क्योंकि ये बाद में आया है तो इसमें कुछ ऐसे modifications ऐसे changes होंगे जो classical view से ज़्यादा effective होंगे क्यों क्योंकि classical view में जो भी कमिया रहे गई थी उसको इसने modify करके अपने अंदर incorporate किया कि वो कमियों को के से दूर के रहा है तो कमी के वल एक ही थी कि ये microscopic objects पर classical view नहीं लग पा रहा था क्यों नहीं लग पा रहा था चुकि देखो microscopic objects वो होते हैं जो आँखों से नहीं देखे जा सकते जैसे की atom, nuclei, subatomic particles, जैसे की electron तो electron के बारे में ही जदी हम बात करें तो सबसे छोटा subatomic particle हमारे लिए electron है और ये electron discover कब हुआ 1900 के around तो तब तक उससे बहुत पहले classical view बन चुका था और उस समय microscopic objects के बारे में जाए discovery नहीं हुई थी तो ज़्यादा study नहीं हुई थी तो ये हिस्सा जो है छूट गया लेकिन जब एक बार electron के discovery हो गई और फिर उसकी study हुई और classical view के concept को microscopic objects पर लगाया गया और हमें जो कमिया देखना को मिली उस कमियों को modern view के तुरू सुधार रिया गया तो modern view macroscopic objects पर भी valid है और microscopic objects पर भी valid है अब यही मैं इसमें बिल्कुल काइदे की strict बात आपको बता हूँ तो macroscopic पर अभी भी हम classical view लगा रहे हैं केवल microscopic पर हम modern view लगाते हैं modern view को लगा दोनों पर सकते हो लेकिन लगाते किस पर हैं केवल microscopic पर इस वज़ा से दोनों ही view दोनों ही concept important तो आपको समझ में आगया होगा कि classical view का क्या मतलब है और modern view का क्या मतलब है अब इसका हम एक-एक करके analysis करने वाले हैं तो आज की class में हम केवल discuss करने वाले हैं classical view तो classical view को हम समझे उससे पर आप board पर देख रहे होंगे एक word लिखाए मेरे universe universe वो जगा है जहां हम सब रहते हैं आप में सब यदि मैं आपका पता पूछूं और मैं अपना पता बताऊं तो इसमें एक common चीज आखर में जो आके निकलेगी वो है universe जैसे कि मैं start करता हूं अपने घर से जहां अभी ये recording चल रही है तो I am at my home ये home कहाँ पर है भुपाल में भुपाल कहाँ पर है मध्यपरदेश में मध्यपरदेश कहाँ पर है इंडिया में इंडिया कहाँ है एशिया में अर्थ में अर्थ कहाँ है सोलार सिस्टम में, सोलार सिस्टम कहा है, गैलेक्स दी में, गैलेक्स दी कहा है, तो ultimately हम कहां पहुँच गए, हम पहुँच गए universe, अब ऐसा ही आप स्टार्ट करके देखो, या किसी और चीज़ के लिए स्टार्ट करके देखो, हम ultimately एक ही जगा पर पहुँचेंगे, वो जगा है universe, तो आप में, हम सब ये पूरी दुनिया, नेचर, सोलार सिस्टम हमारा, हम सब कहां हैं, हम किस के अंदर हैं, हम एक बहुत बड़े space के अंदर हैं, मुझको भी एक space चाहिए, मेरे घर को भी एक space चाहिए, मध्यप्रदेश का भी एक space है, इंडिया का भी एक space है, अर्थ का भी एक space है, ऐसे ही, इन सारी चीजों का एक खटे एक बड़ा सा space है, उस space का नाम ही universe है, और देखो, इसके नाम को बड़ा सिंपल रखा गया है, आप नाम को ही देखोगे, तो दो चीजों से मिलके बनाए, uni और verse, एक Latin word है, और एक Roman word है, तो हमको Latin कौन सा है, रोमन कौन सा है, उसमें नहीं उलजना है, हमको उसके meaning उलजना है, चुकि हम यहाँ English नहीं पढ़़ड है, ठीक है, तो uni का मतलब है single और verse का मतलब है line, तो single line में, single word में आप इसकी definition दे सकते हो, क्योंकि everything is universe, ठीक है, तो universe को हम एक word में रिडिफाइन करें, तो वो है space, space मतलब जगा, volume, जो जगा है, उसको बोलते है universe, अब universe के अंदर इतनी सारी चीज़ें आती हैं, कि हम इसके जितने चाहें, उतने classification कर सकते हैं, एक living और non-living classification चलता है, ठीक है, यह बहुत ज़रूरी है, living की जो science है, उसको life science बोलते हैं, और non-living की जो science है, उसको physical science बोलते हैं, कि यह जो पूरा universe है, दो चीज़ों से मिलके बनाएं, एक meter और एक energy, जो Indian philosophy है, मतलब पुराने शास्त्र literature हैं, उसके अंदर भी इसी बात का जिक्र है कि यहाँ संपून ब्रह्मान्ड, दो चीज़ों से मिलके बनाएं, दो अवस्थाओं से मिलके बनाएं, एक जड़वस्था और एक चेतनवस्था, अब यह पूरी हिंदी तो आपके समझ में आई नहीं होगी, इसलिए मैं यह आपको समझा भी नहीं रहा, बस मैं बतारा हूँ कि यह कोई नया concept नहीं है, अब यहाँ पर जो term energy use की गई है, इसको हमको radiation से replace करना पड़ेगा, क्यों? क्यों replace करना पड़ेगा radiation से? इसलिए कर सकते हैं कि energy का ही एक form radiation है, और हम energy के सारे forms का यहाँ पर discussion नहीं करने वाले हैं, ठीक है? नहीं तो हमारा discussion अनवश्यक रूप से lengthy भी हो जाएगा, और confusing भी हो जाएगा, ठीक है, तो जो हमारी जितनी समझ है, उसके हिसाब से इसलिए जरूरी है कि हम इस radiation, मतब energy को replace करने है, radiation, तो radiation क्या है? radiation energy का ही एक रूप है, ठीक? तो अभी हम discuss करने वाले हैं matter और radiation, तो classical view यह कहता है कि matter एक बहुत अलग चीज है, और radiation एक अलग चीज है, बावजिद इसके एक ही universe में पाए जाएगा है, इसलिए यह दो प्रकार हैं, दो चीज हैं, जिनको आप distinguish कर सकते हों कि भाई, यह matter और यह radiation, अब distinguish कैसे करना? Distinguish किया जाएगा उनकी nature के आधार पर, तो जो matter का nature है, हिंदी में बोलते हैं प्रकृती, तो जो matter की प्रकृती है और जो radiation की प्रकृती है, जो nature है वो बहुत अलग अलग है, तो matter का nature जैसा है, विसा radiation का nature है, जैसा radiation का nature है, विसा matter का nature है, क्यों? कारन है उनका composition, अब वो बने ही अलग-अलग चीज़ों से हैं, ठीक है, तो composition अलग-अलग है, तो एक का composition है particle और एक का composition है wave, ये दो शब्द इस्तमाल करते हैं हम इनके composition, तो matter किससे मिलकर बना हुआ है, particle से, और radiation किससे मिलकर बनी हुई है, wave से, ये terms हैं, जो आपको ध्यान रपनी है, तो classical view कहता है कि universe matter और energy से मिलकर बना है, matter और energy का nature अगल-अलग है, चुकि इसका composition अलग-अलग है, matter का composition है, वो particle है, और nature जो है, sorry, radiation जो है, wave से मिलकर बनी है, तो इसी को English में बोलते है, matter has particle nature, और radiation has wave nature, ये तो हो गई यहाँ तब की बात, तो classical view आपके दिमाग में बैठ गया, आ आप अच्छा से दिमाग में बैठ है, classical view के रताइक universe के दो हिस्से हैं, एक matter और एक energy, अब matter का particle nature और energy या radiation का wave ने चलिए, अब आगे रखेंगे, अब आप बोर्ड पर देखेंगे, आपको बोर्ड पर क्या लिख रहा है, आपको दिख रहे हैं, बोर्ड पर कुछ properties, जिन objects के अंदर रखेंगे, अब बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, कि जब भी मैं matter बोलूँगा, तो आपको matter के साथ particle जरूर बोलना है, अपने अंदर particle जरूर बोली, और जब भी मैं radiation बोलू, तो आप उसके साथ जेब भी जरूर बोले, तो matter और particle के पास एक property होती है, mass, हर particle चाहिए, वो छोटा हो, बड़ा हो, उसके पास mass जरूर होगा, matter के पास एक और property होती है, जिसको बोलते है, space, क्योंकि हर एक matter चाहिए, वो छोटा हो या बड़ा जगा घेरेगा, उसका space होगा, इसको maths में बोल सकते है, उसका volume होगा, तो matter के पास mass होता है, और matter के प does not occupies any space, रहता radiation space के अंदर ही है, ठीक है, universe के अंदर ही है, लेकिन radiation कोई practical जगा नहीं घेर रहा, ऐसा classical concept का मानना था, ठीक है, अब ये दो चीज़े तो बड़ी असान थी, कि matter के पास mass और volume है, और radiation के पास mass और volume नहीं है, तो ये distinguish होगा, अब problem आती है, जब ये दोनों ची और radiation भी move करती है, तो particle भी move कर रहा है, और wave भी move कर रहा है, तो जो matter का motion है, और wave motion है, ये काफी अलग अलग है, तो जो ये particle motion है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं, तो particle motion में क्या होगा, particle motion का एक special case बता रहा हूँ, कि particle motion में हमको एक खास चीज़ देखनों को मिलेगी, जिसको बोलते है, collision, collision जो कि आपने 11 में पढ़ा होगा, और नहीं पढ़ा होगा, तो आपको महलूपर दो चीज़ों कर टकराना, दो car, accident हो गई, तो के हो accident हो गई, टकरा गई, दो लोग दो direction में, opposite direction में, जैसे भी, पास पास आते हैं, तो एक घटना देखने को मिलती है, collision, ये collision आपको particle में देखने को मिलेगा, wave में देखने को नहीं मिलेगा, ये खास बात होती है, तो collision एक ऐसी घटना है, जो particle nature को प्रूव करती है, तो यदि कहीं collision हो रहा, it means कि वो particle है, ठीके, अब इस collision की विजासे क्या होता है, momentum और energy में change आता है, momentum में और energy में change आता है, ये दो quantity हैं, जिनसे हम collision को measure करते हैं, तो ये quantity कह से measure करते हैं, ये हम discuss करेंगे, अभी आपको ध्यान रखना है, कि matter में जब भी motion होगा, तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, collision, और ये collision measure किया जाता है, momentum और energy से, लेकिन अगर ये भी बात में wave के case में कहूं, तो wave में क्योंकि collision नहीं होता, और wave में कोई momentum नहीं होता, ये दो चीज़ें wave में नहीं पाई जाएएगी, ऐसा classical view का मानना था, तो classical view के ऐसा पार्टिकल का collision होता है, wave का collision नहीं होता, पार्टिकल का movimento हो क्या होगा जब दो वेव पास आएंगी तो वेव कोलाइड नहीं करेंगी तो क्या करेंगी वेव करती है भाई सुपर इंपोस वेव क्या करती है सुपर इंपोस यह वेव का का तो वेव क्या करती है सुपर इंपोस तो अब ज़रा आप बोल्ड पर देखो सुपर इंपोस का मतलब क्या मतलब तो आपको बोल्ड पर देखेंगे थोड़ी देखेंगे वेव मोशन बना हुआ दिखेगा मेरे ख्याल से अभी तक दिखने लगा होगा तो ये जो वेव मोशन आप देख रहे हैं इसमें ये जो दोनों हैं ये वेव अब ये वेव ठीक जैसे पार्टिकल प पास पास आया तो एक दूसरे के अंदर घुस नहीं सकता क्योंकि उसका खुदका एक स्पेस है और दोनों कितने भी पास आ जाएं एक दूसरे के स्पेस की रिस्पेट तो गड़नी पड़ेगी ना जैसे आप और में गले भी मिलें तो एक दूसरे के अंदर नहीं जा सकते क्यों कि हम दोनों की एक personal space है लेकिन wave के साथ ऐसा नहीं हो था wave एक दूसरे के अंदर चली आते हैं चोंकि उनका तो कोई space नहीं है इसी चीज को बोलते हैं super impulse करना तो जब दो waves super impulse कर जाएंगी तो जो घड़ना घंटित होगी उसको बोलते हैं interference यहाँ पर भी energy change होगा collision में भी energy change हो रहा था यहाँ पर भी energy change होगा तो आप यह समझ लो यह collision जैसा ही है wave करें तो interference और particle करें तो collision है इसका मतलब यह नहीं कि समझ चीजें सेम हैं चीजें बहुत अलग अलग है अब एक और case हम discuss करने वाले है कि एक particle और एक wave के साथ क्या होगा यह wave है यह particle तो यह wave और यह particle जा पास पास आएंगे तब क्या होगा collision होगा कि interference होगा तो देखो यह इसकी space की respect करेगा अपने हसाब से volume maintain करके रखेगा और यह अपनी property से चलेगा तो जिसकी वज़ाद से एक नई चीज़ देखने को मिलती है जिसको मिलती है diffraction ठीक है diffraction interference जैसा ही कुछ होता है लेकिन interference यह नहीं हो सकता चुकि वहाँ पर दो waves चाहिए रहती है और यह diffraction कुछ-कुछ collision जैसा ही होता है लेकिन collision नहीं होता चुकि यहाँ पर दो particle होने चाहिए तो यह उन दोनों का मिला जुला process है diffraction तो एक हो गया collision एक हो गया interference और एक हो गया diffraction अब आते हैं हम matter के उपर तो matter यह तीन चीज़ें show नहीं कर सकता particle चु ठीक है इसमें polarization इसलिए जादा important नहीं है चुकि interference और diffraction को हम fundamental property मानते हैं wave की wave की fundamental property है interference और diffraction हाला कि radiation में यह तीनों चीज़ें पाई जाती है radiation में यह तीनों चीज़ें पाई जाती है क्यों पाई जाती है वो हम discuss करेंगे अभी आप इतना समझ लो कि जितनी भी waves है सब interference और diffraction शो करेंगी interference शो करेंगे और diffraction भी शो करेंगे लेकिन जो longitudinal wave है वो polarization शो नहीं करती है उसकी वज़ा है तो पहले polarization पढ़ना पढ़ेगा फिर समझेंगे कि polarization क्यों नहीं चिक और जो transverse wave है वो interference तो शो करेंगी diffraction तो शुरू करेगी साथ में polarization भी शुकर है तो हमारी जो radiation है जिसके बारे में हम पढ़ने बारे हैं वो transverse wave वो longitudinal wave नहीं sound wave जो होता है वो longitudinal wave होता है तो ये आपको समझ में आया होगा तो particle nature में और wave nature में difference समझ में आया घटनाव से आप समझ सकते हो कि यदी collision हो रहा है यदी collision हो रहा है तो वो particle nature और अगर interference हो रहा है diffraction हो रहा है और मानलो polarization हो रहा है तो फिर wave nature अब इसको आपको ज़्यादा समझ में तो आया नहीं होगा चुकि इस तो मैंने बहुत सी चीज़ें ऐसी बोल दी कि बाद मैं करेंगे discuss बाद मैं करेंगे discuss अब मैं आप से यह कहना चाहरा हूँ कि यहाँ पर आप जब देखोगे कि मैं आपको एक ऐसा experiment बताऊँगा कि जिससे आपको यहाँ पर देखिए आप बोल से तो इतना हो जाता हूँ कि एक पार्टिकल है और एक वेव है दोनों की स्पीड सेम है चुकि दोनों मूव करता है तो दोनों की स्पीड सेम है कितनी स्पीड है दोनों की सी और यह किसी भी डारेक्शन में मूव कर सकते है तो क्या डिफरेंस आता है तो जब पार्टिकल ट्रेवल करता है तर देखि होगे transmit करनी, तो यह एक word वाले difference है, particle के लिए travel यूज़ करना हुआ उज़ वाव के लिए transmit है, तो अब हम देखते हैं कि क्या होगा, जब particle move करेगा और क्या होगा जब wave move करेगा, ठीक है, तो अब धीरे-धीरे आपको यह दिखने बोड का ये वाला section वो उसी के आगे का है, ठीक है, केवल हमको इतने section पर ध्यान देना है, अब आप बोड पर ध्यान दीजिए कि क्या बना हुआ है, सबसे पेदे तो मैं discuss करदू, ये ये वाला जो हिस्सा आप देख रहा है ये particle है, और ये जो देख रहा है ये wave है, ठीक है, और ये जो बना हुआ है, ये circle नहीं है, ये sphere, तो क्यों मराया मैंने sphere, सपोस करो, अभी मैंने के बता दो, उनका speed किती है, मैंने बोला था कि उसकी speed कितनी है, c, दोनों की, तो distance कितना travel कर लेंगे after time t, distance क्या होता है, speed into time c, तो ये particle भी ct distance travel कर लेगा, और ये wave भी ct distance travel कर ल तो किसी बो direction में जा सकते हैं, तो मैंने क्या किया, इसलिए एक sphere ले लिया, इस sphere की radius है वो ct, दोनों की, sphere की radius कितनी है ct, मतलब ये इस sphere के अंदर रहेंगे two time के बाद, और actually में वो कहां पहुँच जाएंगे, इस sphere के surface पर पहुँच जाएंगे, तो ये जो sphere है, मैंने एक detector material से बनाया, ऐसा detector material जिस पर जाकर जैसे ही ये पहुचेगा, ये particle पहुचेगा, और ये यहाँ पर collide गड़ेगा, तो पता चल जाएगा, कि हाँ particle आ गया, particle के कहीं पर भी पहुचने की probability बराबर है, ये कहीं पर भी पहुच सकता है, एकनी सारी इसकी positions हैं, और भी positions बना सक कहीं पहुच सकता है, ऐसा ही wave के साथ है, wave भी कहीं पहुच सकती है, तो हम t time के बाद क्या देखते हैं, probability दोनों की बराबर है, कि suppose गरूल की particle इस point पर पहुचा, तो बाकी के सारे points पर particle नहीं पाया जाएगा, यहाँ पर उसकी probability zero हो जाएगी, क्योंकि और यहाँ पर exactly क्या रहेगी, one रहेगी, तो यह खास बात होती है, particle एक definite direction में ही चलता है, और उस समय वो कोई दूसरी direction में नहीं चलता है, लेकिन आप wave के case में जब देखेंगे, तो इस detector पे हर जगा wave detect होगी, हर जगा, जितनी जगा मेरे बनाई हैं, उससे भी ज़्यादा जगा wave detect होगी, इस का मतलब क्या हुआ, कि wave भी उतना ही चली है, लेकिन हर possible direction में चली, तो जो wave होती है, वो spread करती है, वो transmit करती है, और जो particle है, वो particle जो है, travel करता है, ठीक है, अब आप एक दूसरे board पर हम आपको लेके चल रहे हैं, उस board पे हम आप देखेंगे, पूरा board आपको मेरे खाल से साफ दिख रहा होगा, ठीक है भाई, थोड़ी सी घर की चीज़ें में दिख रहे होगी, घर में recording चल रही है, तो आप घर पे ध्यान ना देखे, board पे ध्यान देखेंगे, तो एक matter है, और एक radiation, यह summary मना दी मैंने, जो भी अपी हमने पढ़ा, क कि matter, particle से मिलके बनाए, और इसलिए matter को बोलते है, particle nature, और radiation wave से मिलके बनी है, इसलिए इसको बोलते है, wave nature, अब देखो, आप यहाँ पर मैंने property की एक list बना दी, इस list में क्या हो रहा है, पता चल रहा है, पहली property, mass, वो matter के पास है, तकि radiation के पास नहीं है, volume मतलब जगा, matter के पास है, radiation के पास नहीं है, motion, दोनों करते हैं, तो एक travel कर रहा है, एक transmit कर रहा है, अब velocity भी इस वजहां से दोनों के पास है, अब देखें देखो, velocity के नाम चेंज़ जाएंगे, particle velocity और group velocity, particle velocity और group velocity, अब यहाँ से एक नई चीज शुरू होती है, कि हमने अभी तब पढ़ा ताकि particle के पास कुछ properties होती है, जो wave के पास नहीं होती है, अब wave के पास ऐसी property होती है, particle के पास नहीं होती हो है, frequency, यह frequency है कि ऐसी characteristic property है, जो particle के पास नहीं हो सकती, सिर्फ wave या radiation के पास होती है, अब अभी हमने पढ़ा momentum, momentum, matter के पास होगा, और radiation के पास नहीं होगा, और ऐसे ही wavelength, matter के पास नहीं होगी, wave के पास होगी, तो यह यह दो property हैं, इन पर हमारा discussion अब जादा होगा, यह सारा को आप समझ चुके होगा, अब आप देखो, velocity दोनों के पास है, velocity दोनों के पास है, तो यदि velocity को उसकी characteristic property से multiply करने, mass से, तो velocity तो दोनों के पास है, velocity का मतलब है, move करना, एक particle यदि move करना है, तो उसका mass से लिए हम multiply करेंगे, तो क्या बन जाएगा, momentum, तो यह बहुत ज़्यादा important property है, पता करने के लिए कि कोई moving चीज particle है या नहीं, अगर किसी का momentum है, तो फिर वो particle में चलिकिए, चुकि वो बना है velocity into mass, और यह wave इसलिए नहीं हो सकती, चुकि classical view के अनुसार, wave कितना mass क्या होता है, zero, तो classical view के अनुसार, यदि किसी चीज़ के पास momentum है, इसका मतलब वो particle ही होगा, पार्टिकल ही होगा, यह याद रख लो आप, चुकि वो momentum, velocity multiplied by mass होता है, ऐसे ही, अगर इस velocity को divide कर दें, frequency से, frequency किसके पास है, wave के पास, तो एक नई property बन जाती है, wavelength, यह भी moving body गी है, तो यदि किसी चीज़ के पास wavelength आ रही है, तो आप समझ दीजिए, उसका wave nature है, चुकि वो frequency से रही, तो momentum की characteristic property होगी, momentum की characteristic property क्या होगी? wave motion, wavelength, sorry, wavelength, तो momentum या mass का relation है particle से, और wavelength या frequency का relation है, wave से, ठीक है, अब दोनों की energy पर हम discussion करेंगे, तो energy के, दोनों की energy होती है, दोनों की energy के formula अलग-अलग होते हैं, तो देखो, यहाँ पर mass और velocity, इन दो property से हम energy बनाएंगे, तो mass और velocity से, यह energy का मैंने एक formula बनाया, moving body का, half mb square, तो actual formula half mb square, लेकिन यदि मेरे को इसमें momentum इंट्रोडियूस करना है, तो यह mb को मैंने momentum बना के लिख दिया, p और यह v, तो यह energy का एक formula आ गया, momentum के दो, ऐसे ही wave के साथ में, wave की जो speed और wavelength है, उससे हमने एक energy का formula बना लिया, और इस speed और wavelength के यह ratio को हम बार में frequency से change कर देते हैं, तो दोनों के formula आप देख लीजिए, energy के particle वाले का अलग है, और wave वाले का अलग है, तो कहने का मतलब यह है, कि हमारे आज के discussion के सिर्फ कहने का मतलब यह है, कि classical concept यह कहता है, कि matter और energy, nature wise काफी अलग है, इसलिए दोनों के पास जो भी चीज़ common भी होगी, जैसे velocity, energy, उनके formula एक जैसे नहीं हो सकते, reason क्या है, उनकी properties अलग अलग है, और पहचान क्या है, पहचान यह है कि matter के पास mass और momentum होगा, और radiation के पास frequency और wavelength होगी, यह चीज़ आपको ध्यान में रखना है, तो यह हमारी पहली class थी, classical view on radiation and matter, hope है आपको समझ में आया होगा, भाई, अच्छा समझ में आया होगा, और जो भी की चीज़ आपको रहेगे ही समझ में नहीं आया ही, तो फिर वो आप मेरो को message कीज़े में आपको फिरसे समझ आप